लगता है नेता जी ने अपने कान पर हाथ रख लिये हैं। हिसी लिए तो उनको सिकंदर बुर के लोगों की आवाद सुनाई नहीं दे रहे हैं। बहुते उम्मीद से चुने थे नेता जी आपको। सोचे थे कि आप हमारे बीट से हैं। तो हमारी समस्याओं को समझेंगे। लेकिन नेता जी आपको कुर्सी क्या मिली। आपने तो हमारी तरफ पीठ ही कर लिया। ऐसी उम्मीद नहीं थी नेता जी हमें आप से। लेकिन जो गंदगी आपने मचाई है। उसकी गंद पूरे सिकंदरपुर में फैल गई है। और उसकी सफाई का जिम्मा आया है हमारे सकते। और नेता जी आप ही कहते थे ना कि ताव और तेवर की कमी नहीं है हमें। और आप लोगों को मुह लगाकर बहस बाजी भी अच्छी कर लेते हैं। और नेता जी रही बात हमारे गाओं वालों की और उनकी समस्याओं की तो उसके भुक्त भोगी हम भी रहे हैं। जितनी के बाद हमको का करना है और का नहीं यह हम अच्छी से जानते हैं। और नेताजी कहते हैं ना वो तम को तम मिले मिले नीच को नीच तो यही सही नमस्कार नेताजी चलते हैं फिर मिलें